तो आज हमारे साथ हैं स्टोडियों में शैलेश जारिया जी आए जानते हैं हम उनसे सैबर क्राइम के बारे में सैलेश जी हमारे दर्शकों को बताइए कि असल में ये सैबर क्राइम है क्या साइबर क्राइम । मतलब इसमें मुबाइल, लैप टॉप, इन्टरनेट या टेकनोलजिय का इसतमाल किया जाता है जो भी इन चीजों के जरी क्राइम होताँ है, ऐसे हम साइबर क्राइम जैते हैं एक आम तर पर देखा जाए तो जो टेक्नोलोजी का इस्तेमाल करता है, जो भी कम्प्यूटर, मोबाइल, इंटरेट का इस्तेमाल करता है, वो शिकार होता ही है, जेकार कही नहीं इंटरनेट की अगर रिसरच देखे तो 60% लोगों के उपर साइबर क्राइम का इटक्ट तो इसके शिकात सभी कही ना कही हो चुका है किसे ना किसी प्रकास है अच्छा ये कितने प्रकार के सैबर क्राइम होते हैं वैसे देखा जाए तो साइबर क्राइम सौ से ज्यादा प्रकार के होते हैं बट करने के लिए जो सेग्मेंट होता है वो अलग अलग होदेश है कि अज स्टूर्ट्स को एक अलग तरीके से अलग क्राइम के लिए टार्गेट किया जाता है वर्किंग वुमेन है उनको अलग तरीक से टार्गेट किया जाता है senior citizens हैं उनको अलग टार्गेट किया जाता है working youth है उनको अलग तरिक से टार्गेट किया तो cyber crime कहीं प्रकार के है बट उसमें वी कहीं विपागे जिसमें particular age group को उसको टार्गेट किया जाता है और उसके अंजाम दिया जाता है कोई ऐसे cybercrime जो आपकी knowledge में हूँ, जिससे लोग प्रभावित हो चुके हैं, घुछ ऐसे cybercrime के बारे में बताएं सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाले cybercrime आज देखे जाए तो, banking credited बहुत सारे crime है, इसमें लोगों को credit card या debit card के details मांगी जाती है, पास्वर्ड अब्रेशन चरना है या लिमिड अपकी एक्षेंट करनी है और शीनियस्क अच्छत करकारां के पंब का कई तो परस्टेब में पास्वर्ड तक भी ले लेते हैं, आधिक तर लोग वह उन्हें बेंकर समझखके देदेते हैं और कहीं न कई उनको पता चलता है कि हमारे अकाउंट से दस्वीस हजार या पचाज या लाग और के गायब हो चुके हैं यह एक सबसे ज़्यादा केसिस जो आज दिखने में आ रहा है सेकेंड हम देखेंगे तो सोशल मीडिया पर कहीं बार गलत चीज़े को फॉरवर्ड करना बहुत आसान है आपको गलत चीज़ बना के भेज दो आगे वह बहुत फास्ट पहुंचती है नेगेटिव पॉबिसिटी उसको बहुत है और किसी भी लोग के बारे मिया किसी भी धरम को रिलेटेड या किसी भी महात्मा को लेकर अगर आप कुछ टेटमेंट दे तो बहुत जादा पहलता है तो लोग यह सोचते नहीं है कि यह सही है या गलत है जैसे कि आज कर बहुत देखा जारा देवी देवताओं के बारे में बगवान के बारे में कि आप यह पोस्ट ग्यार लों को बेजो ने तो कोई पुरी ख़वर मिलेगी तो इस ताइप के जो मैसेजिज होते हैं इनके बारे में क्या कहना चाहिए यह जो मेसेजिज होते हैं यह एक मार्केटिंग ट्रिक्स होती है जहां पर लोगों को बीजी रखने के लिए इस तरह के समस बेजे जाते हैं कई बर आपको भगवान के नाम से समस आएगा कि इस समस को चार लोगों को फरोड करो या दस लोगों को फरोड करो या बारा लो रिखाराई कि हमाने के बंच वहां में सही जाते हैं कि हमने वह दूसेर पाइसाइब कारी काफि अदर बंच करना के लिए बत código यह लगां। साइबर क्राइम जैसे कि हम लोग विशिंग एक साइबर क्राइम है, स्मिशिंग हो गया, पॉनोग्राफी हो गया, डेटा थेफ्ट हो गया, पासवर्ट हो गया, इमेल हैकिंग हो गया, या बैंकिंग फ्रॉड हो गया, या शॉपिंग फ्रॉड हो गया, या पॉंजी स्कीम या job frauds हो गया, या matrimonial fraud हो गया, एकनि करहा कहीं डाइप के वे, साइबर क्राइम, किसे में आप देखोंगे तो, हर साइबर क्राइम का स्पेसिफिक मक्सद होता है, कि इस क्राइम को पर्टिकुलर यह हासिल करने के लिए यह इंफॉर्मेशन लेने के लिए उसको साइबर क्राइम को अंजम दिया गया है इसमें साइबर टेर्रिजम भी आता है, साइबर वार्फेर भी आता है और डेटा है आता है आपका सर्वर हैकिंग आता है मंदब कहीं परकर के साइबर क्राइम होते हैं जैसे कि सबको मेरे खाल से पता हो गए ही कि साइबर क्राइम को लिग कर हमारे देश में कोई कुपता कानूल नहीं है तो आज जो हमारे देश में साइबर क्राइम की कैसे थी कृति पी अधर सभी कंखे निवंग अज़ देखा जा抗र्टी से अतार साइब करोड़ मुबाईल फॉन यूजर्स हैë जैसे मुबाईल फॉन यूजर्स बढ़ते हैं क्राइब बढ़ता है क्राइम बढ़ता है क्राइम बढ़ता है तो जब आगे जानकारी लोगों में नहीं आएगी, तब तक वो आइवर क्राइम बढ़ता रहेगा सैले जी, कफी अच्छी जानकारी दे रहे हैं आप साइबर क्राइम के बारे में मैं जाना चाइता हूँ कि साइबर क्राइम से बचने के क्या तरिके हैं? थाकि लोग साइबर क्राने के सिकार ना हुआ साइबर क्राइम से बचने के लिए सबसे पहले जाना जरूर ज़ यज करने के लिए हमने को यह साइबर क्राइम किया है सबसे पहले साइबर करीम क्या है वो जानना जरूर यह उसके बाद आपके पासवर्ट है बैंकिंग डिटेल से कॉंपिदेंचिल पर्सनल डेटा है आपके इमेज इसे वह सारे चीज़े आपको अपने पर्सनल लेवल तक ही रखना है या पब्लिक में या इंटरेट पे सब्सक्राइब करते हैं तो यह सारे चीज़े हमको पर्सनल चीज़े शेर नहीं करनी है और पासवर्ट हमारे स्ट्रॉंग रखने है या तक कि हमको साइबर क्राइम से कैसे बजा जा इसके बारे में इंटरनेट पे भी कही सारी इंफोर्मेशन फ्री आफको पड़ते रहन तो यह किस तरह से काम करती है और इस माध्यां से आपने ब्लों को फादा पहुचा है और किस तरह से प्रैसा हुआ कर दरएंग कि prevent a ंव एक किसर का सम यह उपांस कर foster चाहिए उसके प्र scarf इसका है किस तरह से crime हरा है सोकते हैं करने वादे का इंटेंशन क्या और सब से इंपोरडन कि किसे जानकर हम लोगों को देते कि यदि आपको कहा रिपोर्ट करना है किस तरह की प्रोसेस और उसे आपको आपका नुखसान कैसे बरपाई हो सकता है उसकी आगे क्या स्टैप्स लेने हैं यह सारे चीजे हम बताते हैं जैसे की आए दिन खबरे आती रहती है आज कल साइबर क्राइम के सिकार लोग बहुत हो रहे हैं तो अगर कोई व्यक्ति खुदानकास्ता साइकर साइबर क्राइम का सिकार होता है तो उसको क्या करना चाहिए उसको क्या करना चाहिए इसमें यदि आपके सब कोई फ्रॉड हो तब समिज तरह के से किसतरे प्रओड है आगे इंडिसन्रीकृचिन करें काशी पूंक वानतरी क्या पन्सथा कि आपको अपने आपको एजुकेट करना है और जब तक आप एजुकेट नहीं करोगे इस सिलसिले में आप साइबर क्राइम कि अपने आपको एजुकेट करें और साइबर क्राइम से बचें तो बहुत बहुत दन्यवाद साइरेज जी आप सुडियो में आए और जन्ता को साइबर क्राइम से रिटेड इतनी अच्छी जानकारी दी थैंकिवाद कि अपने आपको है्